गाइस आज स्थिति इतनी बद से बदतर हो गई है कि जैसे ही एक दीपक का उजाला की तरह यदि कुछ भी रोशनी दिखाई देती है ना, तो वहां पे स्टूडेंट्स के मन में एक लहर उठ जाती है और लगता है कुछ ना कुछ आशा नजर आने लगी है। यहीं पर एक और सिचुएशन अभी बनते हुए नजर आ रही है। एक कोल इंडिया लिमिटेड का नोटिस व्हाट्सएप पर मुझे कई बार फॉरवर्ड किया जा चुका है। क्या सर एनसीएल में वैकेंसी आने वाली है? आखिर ये सवाल क्यों उठाया जा रहा है? बिकॉज यहां पर इस नोटिस में बताया जा रहा है कि एनसीएल को अर्जेंट रिक्वायरमेंट है फिटर हेल्पर की, इलेक्ट्रीशियन हेल्पर की एंड वेल्डर हेल्पर की। जबकि कई सारे वीडियो तो मैंने देखा जहां तक कि वो ये बता रहे हैं कि ये शॉर्ट नोटिफिकेशन आ चुका है एनसीएल का, जहां पर फिटर की 1206 पोस्ट निकलने वाली है, इलेक्ट्रीशियन की 525 पोस्ट निकलने वाली है, वेल्डर की 132 पोस्ट निकलने वाली है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखिए, जब भी आप कोई नोटिस आज के टाइम में देख रहे हो जहां पर आपको लग रहा है कि फिटर की 1200 पोस्ट, तो सबसे पहले तो वही क्वेश्चन मार्क्स आ जाना चाहिए कि इसको अब मुझे क्लियर तरीके से पढ़ लेना चाहिए, क्योंकि 1200 पोस्ट तो छोड़ो, 12 पोस्ट परमानेंट बेसिस पर नहीं निकल रही है जैसा स्थिति आज की सिचुएशन में है। तो कंप्लीट चीजों को समझिएगा, बेसिकली ये नोटिस क्या है और इस नोटिस का क्या डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के ऊपर कोई असर हो सकता है, हमारा डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कब तक आ सकता है, उन चीजों को समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहली चीज तो यहां पर यदि मैं इस नोटिस को समझूं, ये नोटिस कोल इंडिया लिमिटेड ने, जो कि हमारा एक मेन कंपनी है जो माइनिंग का काम करती है, इसके अंतर्गत सेवन सब्सिडरी कंपनी काम करती है कोल इंडिया के अंतर्गत, जैसे कि Eastern Coalfield Limited, Bharat Coking Coalfield Limited, Western Coalfield Limited. उसी प्रकार हमारा एनसीएल भी एक कोल इंडिया की सब्सिडरी है, नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड। अब यहां ने कोल इंडिया लिमिटेड ने किसको लेटर लिखा है, यहां पर सेंट्रल कोल इंडिया लिमिटेड ने, यहां पर आप लोग देखोगे किसके director ECIL Eastern Coalfield Limited है, भारत कोकिंग कोलफील्ड लिमिटेड है, वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड है, इनको जो है ये नोटिफिकेशन भेजा है। यहां पर कोल इंडिया लिमिटेड ने इनको बताया है कि requirement of fitter helper, electrician helper and welder helper at NCL, यानी कि जो नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड जो कि कोल इंडिया की एक सब्सिडरी है, उसको रिक्वायरमेंट है किसकी, फिटर हेल्पर की, इलेक्ट्रीशियन हेल्पर की एंड वेल्डर हेल्पर की। तो यहां पे जो भी आम पब्लिक है या आम स्टूडेंट्स है या ओपन रिक्रूटमेंट का इससे कोई भी लेना देना नहीं है। अब आगे चलते बेसिकली ये बोल क्या रहे हैं, यहां पर इन्होंने बोला है कि भाई जो एनसीएल है, नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड है, उसको अर्जेंट नीड है मैन पावर की, जो कि ऑपरेशन कर सके, मेंटेनेंस एक्टिविटी कर सके, like fitter helper, electrician helper and welder helper. यहां पर ये रिक्वायरमेंट का नंबर इन्होंने दिया है। अब यहां पर कोल इंडिया लिमिटेड बेसिकली क्या बोल रही है, यहां पर इन्होंने जो अपनी सब्सिडरी है जैसे कि ईसीआईएल है या फिर जो भारत कोकिंग कोलफील्ड लिमिटेड है या वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड है, वहां पर यदि कोई कोई मैन पावर सरप्लस है या जिसको यहां पर ट्रांसफर किया जा सकता है, उसका बेनिफिट जो है एनसीएल देने के लिए तैयार है, जैसे कि वन टाइम जो इंसेंटिव वन लाख रुपीस या जो भी उनको ट्रांसफर का जो देने वाली है वो सारा मेंशन इन्होंने किया है। और वहां पर उनसे बोला कि आप ऐसे कर्मचारियों की लिस्ट दीजिए जो कि सरप्लस है या विभाज्य किए जा सकते हैं या वहां पर ट्रांसफर किए जा सकते हैं, आप इस तरीके से बोल सकते हो। तो वो लिस्ट दीजिए और उन, उन जो एम्प्लॉय हैं उनसे आवेदन कराइए यदि वो एनसीएल में जाना चाहते हैं तो। तो यहाँ पर इसका ओपन रिक्रूटमेंट से कोई भी नाता नहीं है। लेकिन यहाँ पे एक चीज तो क्लियर हो गई कि ये कोई शॉर्ट नोटिफिकेशन नहीं है, यानी कि ये आपके लिए कोई भी नोटिफिकेशन नहीं है, आपके लिए कोई भी वैकेंसी नहीं है, यानी कि जो आम स्टूडेंट्स देख रहा है, जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए ये वैकेंसी नहीं है। ये डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट यानी कि एक सब्सिडरी से दूसरी सब्सिडरी में जो मैन पावर जाना चाहे उनके लिए बेसिकली ये रिक्वायरमेंट है। तो यहां तक चीजें क्लियर हुई, आपने कोई भी वीडियो देखी हो उसको भूल जाओ, खुश होने की जरूरत नहीं है। लेकिन एक चीज यहां पे हम लोगों को नजर आ रही है, इसके बाद में यहां पे ये चीज तो हमको क्लियर नजर आ रही है कि जो नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड है उसको डेफिनेटली फिटर, इलेक्ट्रीशियन और वेल्डर मैन पावर की रिक्वायरमेंट है। अभी वो शॉर्ट टर्म के लिए भले ही दूसरी सब्सिडरी से मैन पावर को ले ले, लेकिन यदि दूसरी सब्सिडरी को भी मैन पावर की रिक्वायरमेंट होगी तो डेफिनेटली एक रिक्रूटमेंट आने के चांसेस हमको नजर आ रहे हैं। जैसे कि अदर पोस्ट का रिक्रूटमेंट ऑलरेडी एनसीएल इलेक्शन से पहले ले चुका है, आप सभी लोगों को पता है, जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का डेट वगैरह आ गया है, वो सारा प्रोसेस में है। लेकिन टेक्नीशियन पोस्ट यानी कि आईटीआई स्टूडेंट्स की पोस्ट का नोटिफिकेशन अभी तक नहीं आया है। और ये चीजें एक्टिविटी देखने के बाद में यहां पर क्लियर लग रहा है कि यहां पर एक साल के लिए इन्होंने इनको लिया, तो कहीं ना कहीं क्योंकि यदि ये अभी भी नोटिफिकेशन को निकालते हैं तो वन ईयर का समय आराम से आप लोगों का जो है उस रिक्रूटमेंट को कंप्लीट करने में यानी कि भर्ती तक में लगने वाला है। तो जब तक कहीं ना कहीं ये जो सरप्लस मैन पावर है या विभाज्य मैन पावर है अलग अलग सब्सिडरी कंपनी की, उनको डेफिनेटली मैन पावर के तौर पर यूज कर सकते हैं। देन फाइनली कहीं ना कहीं रिक्रूटमेंट आने के चांसेस हमको नजर आ रहे हैं। लेकिन ये चीज क्लियर होना चाहिए, ये केवल और केवल हम इस बिहाफ पर जो हमारा लेटर है, जो नोटिफिकेशन है, उस बिहाफ पर एक अनुमान लगा सकते हैं। कोई भी ऑफिशियल न्यूज नहीं है वैकेंसी की कि कोई वैकेंसी आने वाला है या मुझे कहीं से पता चल रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जब तक ऑफिशियल वेबसाइट पर कोई अपडेट नहीं आ जाती है कि कोई वैकेंसी आई हुई है नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड की, जब तक आपको ये बिल्कुल भी नहीं मानना है, कतई नहीं मानना है कि वैकेंसी आने वाली है, राइट। लेकिन चांसेस हैं, आप यदि कॉमन थिंकिंग लगाओगे तो चांसेस हैं, कोई ऑफिशियल सोर्स नहीं है कि जिसके बिहाफ पर मैं बोल रहा हूं, ये केवल और केवल अनुमान है। सो आशा करता हूं जो सवाल आप लोग मुझसे पूछ रहे थे, क्या सर ये शॉर्ट नोटिफिकेशन आ गया है या क्या चीज़ है, उसका इंफॉर्मेशन आप लोगों को मिल गया होगा। So thank you so much video देखने के लिए, thanks for watching and bye bye.